लहरों को शांत देखकर यह न समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। लहरों को शांत देखकर यह न समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। जब भी उठेंगे तूफान बनकर उठेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube channel super concept classes में। और आज की इस वीडियो में आप लोगों को क्लास ट्वेल्व इतिहास का very very important MCQ questions कराने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। देखिए यहां पर मैं आप लोगों को इतिहास का एमसीक्यू का दो वीडियो देने वाला हूं। बस ये दो वीडियो आप लोग देख लीजिए, इससे बाहर आप लोगों का एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। आज की इस वीडियो में आप लोगों को डेढ़ सौ एमसीक्यू क्वेश्चंस कराऊंगा और टोटल मिलाकर मैं आप लोगों को करीबन लगभग 400 के आसपास एमसीक्यू क्वेश्चंस करा दूंगा। बहुत ही फटाफट फटाफट हम लोग देखेंगे, टेंशन मत लो। कुछ ट्रिक्स भी देखेंगे, कुछ पॉइंट्स भी देखेंगे और बहुत सारे क्वेश्चंस को हम लोग यहां पर करेंगे। इस वीडियो में यहां पर मैं आपको डेढ़ सौ क्वेश्चंस कराऊंगा और इसके बाद हमारा और एक पार्ट आएगा। भाई दोनों पार्ट आप लोग देख लेना, दोनों पार्ट देख लेना, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अभी तैयारी करके रखो, जब एग्जाम सामने आएगा उस टाइम लाइव टेस्ट लेंगे, ठीक है। करीबन 400-500 क्वेश्चंस रहेगा, एक ही दिन में एकदम महातांडव आएगा और उस दिन हम लोग लाइव टेस्ट के जरिए हर एक क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस को। तो देखिए यहां पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि लोथल की खोज किसने की। तो लोथल की जो खोज है भाई किसने क्या है, एस आर राव ने क्या है। किसने क्या है, एस आर राव, यानी शिकारीपुरा रंगनाथ राव ने क्या है। बहुत सारे बच्चे आप लोग बोलेंगे सर आप यहां पर आंसर लिख दिए हैं, सर आप यहां पर आंसर नहीं लिखते तो मजा आता। देखो पहले टाइपिंग क्या हुआ था इसीलिए, लेकिन जब मैं लाइव टेस्ट लूंगा उस टाइम कोई भी आंसर नहीं लिखा हुआ रहेगा। अभी आप पढ़ो, अभी पढ़ो क्योंकि आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो ना, पढ़ लो। अभी जब लाइव टेस्ट लेंगे ना उस टाइम आंसर नहीं रहेगा, आप खुद बताओगे आंसर, खुद आप आंसर बताओगे कि किसका क्या आंसर होगा, ठीक है ना। बहुत ही ज्यादा टेस्ट लेंगे, एग्जाम से पहले टेस्ट हो जाएगा आप लोगों का। तो ये क्वेश्चन हो गया। आगे देखो दूसरा क्वेश्चन, पुरोहित राजा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ? तो ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। इसका एक ट्रिक है, मैं आपको आगे करा दूंगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है कि हड़प्पावासी तांबा कहां से प्राप्त करते थे? तो खेतड़ी से। तांबा कहां से प्राप्त करते थे भाई? खेतड़ी से प्राप्त करते थे। खेतड़ी कहां है? तो राजस्थान, राजस्थान, ठीक है, राजस्थान के खेतड़ी से प्राप्त करते थे क्या? तांबा। बात क्लियर। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। धोलावीरा की खोज किस वर्ष हुई? तो धोलावीरा की जो खोज है उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हुआ है, ठीक है। और किसने किया है? तो आर एस बिष्ट, याद रखना आर एस बिष्ट ने। इसका पूरा नाम हो गया रविंद्र सिंह बिष्ट। रविंद्र सिंह बिष्ट बोलो या फिर आर एस बिष्ट बोलो, दोनों का मतलब एक ही हुआ। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सोना किस स्थान से मिलता था? तो दक्षिण भारत।
दक्षिण भारत से सोना मिलता था। नोट डाउन कर लो भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद आगे देखो, हड़प्पा टीले लिखना, ठीक है, हड़प्पा टीले। हड़प्पा टीले का उल्लेख सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने किया? सबसे पहले इसका जो उल्लेख है चार्ल्स मेसन ने किया था 1826 में, ठीक है, 1826 में। देखो 1826 में किसने किया है? चार्ल्स मेसन ने किया है। और हड़प्पा सभ्यता का जो खोज है, हड़प्पा सभ्यता का जो खोज है, ठीक है, यानी हड़प्पा का जो खोज है किसने किया है? देखो हड़प्पा से आता है हड़प, सब कुछ हड़पेगा तो बोलेंगे अरे यार उसके ऊपर थोड़ा दया करो, सब कुछ मत हड़पो, सब कुछ उसका मत हड़पो, उसके ऊपर थोड़ा सा दया करो। तो हड़प्पा का खोज क्या है? दयाराम साहनी, ठीक है, दयाराम साहनी, पूरा नाम राय बहादुर दयाराम साहनी, ऐसा बोलना, राय बहादुर दयाराम साहनी ने। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की? मोहनजोदड़ो, देखो जोदड़ो से मैंने बोला है, देखो जोदड़ो से आपका आ रहा है जोड़ो, जोदड़ो से क्या आ रहा है? जोड़ो, जोड़ो यानी हाथ जोड़ो। तो हाथ कौन जोड़ता है भाई? तो जो दास होता है ना वही हाथ जोड़ता है। तो दास, देखो दास यानी राखल दास बनर्जी, इसको हम लोग आरडी बनर्जी भी बोल सकते हैं। कहीं पर अगर आरडी बनर्जी लिखा रहे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आरडी बनर्जी बोलिए या फिर राखल दास बनर्जी बोलिए, दोनों का मतलब एक ही हुआ। तो आरडी बनर्जी यानी कि राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की है। देखो भाई अभी हमें बहुत दूर का सफर तय करना है, एकदम वीडियो को पूरा देखो, कहीं पर स्किप मत करो। आगे देखो, हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला है? तो अर्नेस्ट मेके। किसने? अर्नेस्ट मेके ने। क्वेश्चन नंबर नाइन, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो इन लोगों को लोहा का ज्ञान नहीं था। किसका ज्ञान नहीं था? लोहा का ज्ञान इन लोगों को नहीं था। क्वेश्चन नंबर दस, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है मृतकों का टीला। इसका मतलब क्या होता है? मृतकों का टीला होता है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था भाई इनका जन्म? तो लुम्बिनी। कहाँ हुआ है इनका जन्म? लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ है। आगे देख लो क्वेश्चन बारह, स्तूप का संबंध है तो बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म से यानी कि बौद्धों से, बौद्धों से, बौद्ध धर्म से स्तूप का संबंध है। क्वेश्चन नंबर तेरह, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, प्रथम थे ऋषभदेव, प्रथम थे ऋषभदेव और अंतिम थे महावीर स्वामी। देखो अंतिम, अंतिम कौन थे भाई? अंतिम कौन थे? महावीर स्वामी। लास्ट वाला महावीर स्वामी और प्रथम ऋषभदेव, याद रखना, भूल मत जाना। आगे देखो अगला क्वेश्चन, महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम था वर्धमान। इनके बचपन का नाम क्या था भाई? वर्धमान था। क्वेश्चन पंद्रह, किस पेड़ के नीचे महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ? महावीर स्वामी को साल पेड़ के नीचे, साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर सोलह, सांची मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो रायसेन। कहाँ है भाई? रायसेन, याद रखना रायसेन में स्थित है।
पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की? उदयन ने किया है। उदयन का और एक नाम है, इसको उदयभद्र भी बोला जाता है। उदयन को उदयभद्र भी बोला जाता है, कंफ्यूज नहीं होना। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की? उदयन ने किया है। उदयन का और एक नाम है उदयभद्र। तो यहाँ पर उदयन क्या करता है, देखिए पहले जो राजधानी है ना, पहले जो राजधानी था राजगीर, ये पहले राजधानी था, ठीक है, राजगीर ये पहले राजधानी था। राजगीर से राजधानी को हटा देता है और पाटलिपुत्र राजधानी बना देता है, मतलब पाटलिपुत्र को राजधानी बना देता है। ये काम करता है हमारा उदयन, ठीक है। ये काम कौन करता है? उदयन। उदयन बोलो या फिर उदयभद्र बोलो, दोनों का मतलब एक ही हुआ, दोनों सेम आदमी है, ठीक है। उदयन चाहे उदयभद्र जो भी बोलो। और ये जो पाटलिपुत्र का जो स्थापना करते हैं, पाटलिपुत्र का स्थापना तीन नदियों के संगम पर होता है। वो कौन कौन सा नदी है तो देख लो यहाँ पे, ये नदी है गंगा, सोन एवं पुनपुन। और पुनपुन नदी का ही और एक नाम है जिसको गंडक बोला जाएगा। तो भाई देखो यहाँ पर दो क्वेश्चन बनेगा। पहला क्वेश्चन आपका ये बन जाएगा कि पाटलिपुत्र नगर की जो स्थापना हुई है ये किन नदियों के संगम पर हुई है, किन नदियों के संगम पर हुई है। तो भाई आप बोल देना नदी का अगर नाम पूछेगा तो गंगा, सोन और पुनपुन। पुनपुन को हम लोग गंडक भी बोल सकते हैं, तो गंगा, सोन और पुनपुन बोल देंगे। एक बात क्लियर हो गया। दूसरा बात, राजधानी को पाटलिपुत्र कौन शिफ्ट किए थे? तो उदयन शिफ्ट किए थे, या फिर आप उदयभद्र बोल लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखो क्या होता है, इसके बाद शिशुनाग क्या करता है, शिशुनाग क्या करता है, शिशुनाग क्या करता है, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र जो राजधानी था ना, अब पाटलिपुत्र को राजधानी से हटा देता है, अब बना देता है किसको राजधानी, तो ये कर देता है वैशाली, वैशाली को ये राजधानी बना देता है, ठीक है। शिशुनाग क्या करता है, पाटलिपुत्र को राजधानी से हटा देता है और वैशाली को राजधानी बना देता है। उसके बाद, उसके बाद इसी का बेटा जो होता है कालाशोक, कालाशोक फिर से क्या करता है, पाटलिपुत्र को फिर से राजधानी बना देता है, फिर से पाटलिपुत्र को राजधानी बना देता है। देखो मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, पढ़ भी सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आपका बनेगा कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की है, तो उदयन ने किया है, जिसको हम लोग उदयभद्र भी बोलेंगे। और किन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नगर का स्थापना हुआ है, तो गंगा, सोन एवं पुनपुन, जिसको हम लोग गंडक नदी भी बोलेंगे। यहां तक क्लियर है। आगे देखो, इसके बाद अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन अठारह, नवरत्न किस शासक के दरबार में रहते थे? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में नवरत्न रहते थे। आगे देखो क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अभिज्ञान शकुंतलम के रचनाकार है तो कालिदास, कालिदास अभिज्ञान शकुंतलम के रचनाकार है। प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? तो समुद्रगुप्त से है। किससे है? समुद्रगुप्त। क्वेश्चन नंबर 21, प्राचीन भारत में अभिलेख की शुरुआत किस शासक ने की? तो अशोक। अभिलेख बोलो, गुहालेख बोलो या फिर शिलालेख बोलो, इसका आरंभ किसने किया है? तो अशोक ने किया है। इस बात को खोपड़िया में घुसा लेना। आगे देखो, किस शासक को प्रियदर्शी कहा गया है? तो अशोक। अशोक को प्रियदर्शी कहा गया है। अशोक को क्या कहा गया है भाई? प्रियदर्शी कहा गया है।
क्वेश्चन नंबर तेईस देखो, मौर्य काल के टकसाल का प्रधान कौन था? तो जो लक्षणाध्यक्ष होते हैं वही, ठीक है, लक्षणाध्यक्ष हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पतंजलि के महाभाष्य में, महाभाष्य से किसकी जानकारी मिलती है? तो मौर्य काल की, मतलब पतंजलि के जो महाभाष्य है या फिर जो पतंजलि, पतंजलि जो है, पतंजलि से हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में, मौर्य काल के बारे में पता चलता है। चौबीस का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया? तो अशोक ने। किसने किया है भाई? अशोक ने। अशोक ने ही धम्म की नीति अपनाई है। जब कलिंग का युद्ध हो जाता है उसके बाद चारों तरफ, जब युद्ध के पश्चात क्या होता है, चारों तरफ खून ही खून, ये सब चीज देख के ना अशोक का दिल दहल जाता है और ये लड़ाई छोड़ देते हैं और धम्म की नीति अपना लेते हैं। धम्म की शुरुआत किसने की? तो भाई बोलना अशोक ने किया है। या फिर धम्म महामात्रों की नियुक्ति किसने की? तो अशोक ने ही किया है। जो भी बोला जाएगा क्वेश्चन आप देख लो इसको। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो मौर्य वंश के बारे में पता चलता है। अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? हमारी चाणक्य है, ठीक है, कौन है भाई? चाणक्य। और इंडिका की रचना किसने किया है? मेगस्थनीज, ठीक है, मेगस्थनीज ने, ठीक है, मेगस्थनीज, मेगस्थनीज ने क्या है। ये सब चीज याद रखो। अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने किया है, इंडिका की रचना मेगस्थनीज ने। दो चीज क्लियर है, आगे देख लो। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, एलोरा में कैलाश मंदिर किस राजवंश ने निर्मित कराया? तो राष्ट्रकूट राजवंश ने। किसने? राष्ट्रकूट राजवंश। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, प्राचीन भारत में अभिलेख लिखने की शुरुआत किस राजवंश ने की? तो मौर्य राजवंश ने किया है भाई। किसने किया है? मौर्य राजवंश ने। क्वेश्चन नंबर उनतीस, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये भोगवा नदी के किनारे स्थित है। कौन नदी? भोगवा नदी। क्वेश्चन नंबर तीस, राखलदास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? 1922 में मिला है। कब मिला है? मोहनजोदड़ो का अवशेष 1922 में मिला है। और हड़प्पा का खोज कब हुआ है? तो 1921। हड़प्पा 1921, मोहनजोदड़ो 1922, यानी एक साल बाद। आगे देखो क्वेश्चन नंबर इकतीस, सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा क्या थी? तो उत्तरी सीमा को बोला जाता है मांडा। उत्तरी सीमा को मांडा बोला जाएगा। देख लो यहां पर मैंने लिख दिया है। पूर्वी सीमा को बोलेंगे आलमगीरपुर, पश्चिमी सीमा को सुतका गेंडोर, उत्तरी सीमा को मांडा, दक्षिणी सीमा को दायमाबाद। ये सब याद कर लो भाई, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण कुछ भी पूछे आप बोल दोगे। आगे देखो, सिंधु घाटी क्षेत्र के लोग भोजन को मीठा बनाने के लिए किसका प्रयोग करते थे? तो ये लोग शहद का प्रयोग करते थे। किस चीज का? शहद का प्रयोग करते थे। आगे देखो, हड़प्पाई लोग नीला लाजवर्त मणि कहां से प्राप्त करते थे? तो सोरतुघई, जो कि अफगानिस्तान में है, सोरतुघई से प्राप्त करते थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे देख लो, आगे देख लो क्वेश्चन नंबर 34, हड़प्पा सभ्यता के लोग सोना कच्चा माल के रूप में कहां से प्राप्त करते थे? तभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया दक्षिण भारत से। कहां से? दक्षिण भारत से। कुछ पॉइंट्स है भाई देख लो, वेरी इंपॉर्टेंट है। सोना कहां से प्राप्त करते थे? अफगानिस्तान से, भारत से, दक्षिणी भारत से। कोलार, कोलार खान, आप केजीएफ मूवी देखे हो ना, केजीएफ में दिखाता है ना कोलार खान, वही कोलार खान, ठीक है।
तांबा प्राप्त करते थे बलूचिस्तान से, अरब से, खेतड़ी। खेतड़ी कहाँ है? राजस्थान में। ये पूछता है खेतड़ी किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, आप बोल देना। लाजवर्द या फिर नील रत्न जिसको बोलेंगे, ये बदखंसा से, सोरतुगई से, सोरतुगई यानी अफगानिस्तान। सोरतुगई कहाँ है? अफगानिस्तान। ये सब चीज पूछा जा सकता है। आगे देख लो क्वेश्चन नंबर पैंतीस, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास। कपास का उत्पादन में इन लोग बहुत ही सर्वप्रथम थे, आगे थे। Question number thirty six, carbon dating के आधार पर विकसित हड़प्पा काल कब से कब तक मानने माना जाता है? तो भाई ये माना जाता है पच्चीस सौ से साढ़े सत्रह सौ ईसा पूर्व, पच्चीस सौ से साढ़े सत्रह सौ ईसा पूर्व ये माना जाता है। इसको आप देख लो, ठीक है। यहाँ पर इनमें से कोई नहीं, ये ऑप्शन नंबर फोर होगा क्योंकि यहाँ पर एक भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सिंधु सभ्यता में गुजरात में बंदरगाह कौन सा था? लोथल। लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। गोदीवाड़ा, गोदीवाड़ा या फिर डाकयार्ड, ठीक है, डाकयार्ड, ये सब का अवशेष कहाँ मिला है? तो लोथल में ही मिला है। कहाँ? लोथल में। लोथल कहाँ है? तो गुजरात में है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो वर्तमान के पाकिस्तान में स्थित है। सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो ईंट से बनाए जाते थे। किससे बनाए जाते थे? ईंट से। क्वेश्चन नंबर चालीस, सुमेर से प्राप्त अभिलेख के अनुसार नाविकों का देश किसे कहा गया है? तो मेलुहा। मेलुहा को नाविकों का देश कहा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, क्षत्रिय शब्द का साहित्यिक अर्थ है। क्षत्रिय का माने होता है राज्य क्षेत्र पर अधिकार होना, इसी का मतलब हुआ क्षत्रिय, ठीक है। इकचालीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर बयालीस, अभिमन्यु किसका पुत्र था? तो अर्जुन। अर्जुन के पुत्र का नाम क्या था? अभिमन्यु। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, मौर्य कला का निम्न में से कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण नमूना है? तो स्तंभ। क्या? स्तंभ हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तैतालीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, स्तंभ इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखो, इंडिका की रचना किसने की? मेगस्थनीज ने किया है भाई, मैंने आपको बताया। इसके बाद प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की? तो हरिसेन। किसने किया है? हरिसेन ने किया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, गुप्तों के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया? फाहियान आया था। गुप्त शासन काल में, गुप्त के काल में फाहियान भारत के यात्रा किए हैं, चीनी यात्री है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, भारत इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो गुप्त काल। गुप्त काल को स्वर्ण काल, ठीक है, स्वर्ण काल बोला जाता है, गुप्त काल को स्वर्ण काल बोला जाता है। आगे देखो, अशोक किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का शासक था। अशोक मौर्य वंश का शासक था। देखो इसका एक क्रम है, अगर आप इसको याद करना चाहोगे तो फर्स्ट में कौन था, सेकंड में कौन था, थर्ड में कौन था, इसका मैं आपको ट्रिक बता देता हूं। देखो फर्स्ट में आया एक, अब आप बताओ चंद्रमा, चंद्रमा आपको कितना दिखता है? एक दिखता है, तो चंद्र से आप बोलना चंद, एक क्या? चंदा चंदा, चंद्र, चंद्रमा। तो चंद्र से आप बोलना चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, ये पहले शासक थे। अब देखो दो है, दो, एक नाम है जिसका नाम है बिंदुसार, बिंदु, दू दू दू, देखो दू आ रहा है ना, दू, तो बोलेंगे बिंदु, बिंदुसार, बिंदुसार। और देखो अशोक अगर हम लोग लिखेंगे तो अशोक का जो पहला अक्षर ही लिखेंगे तीन से ही शुरू करते हैं, पहले तीन लिखेंगे, उसके बाद ऐसा डंडिया देंगे, इसके बाद ऐसा करेंगे, उसके बाद हम लोग ऐसे अशोक लिखेंगे। देखो तो पहला राजा चंद्रगुप्त मौर्य, क्योंकि चंद्रमा एक है इसीलिए। बिंदु में आ रहा है दो, दो यानी दो, यानी दूसरा राजा बिंदुसार। अशोक स्टार्टिंग में हम लोग तीन से शुरू करते हैं, इसलिए तीसरा जो राजा है अशोक। तो मौर्य वंश का ये राजा का क्रम है। अब देख लो कितना सिंपल ट्रिक मैंने आपको बता दिया। क्वेश्चन 49, कौटिल्य की कृति है तो अर्थशास्त्र। कौटिल्य यानी चाणक्य, चाणक्य यानी विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त कौटिल्य चाणक्य तीनों मतलब एक ही हुआ है, ठीक है। ये अर्थशास्त्र लिखे हैं। मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। क्वेश्चन 51, समुद्रगुप्त की जानकारी होती है किसमें? प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति सम्राट समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन द्वारा रचित लेख था। देखो आ, प्रयाग प्रशस्ति जो है ना, प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन है? हरिसेन है। कौन है? हरिसेन, ठीक है, हरिसेन। हरिसेन, हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? किसके दरबारी कवि थे? तो समुद्रगुप्त के। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम था हरिसेन, और हरिसेन ने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की है और प्रयाग प्रशस्ति से हमें समुद्रगुप्त की जानकारी मिलती है। कालिदास, भवभूति, सुबंधु एवं बाणभट्ट आदि किस धर्म के अनुयायी थे? तो ये लोग शैव धर्म के अनुयायी थे, शैव धर्म के अनुयायी थे। अपार सुंदर मूर्ति एवं नंदन का संबंध किस धर्म से है? तो शैव मत, वही शैव धर्म से ही है। क्या है? भवभूति के मालती माधव में किस संप्रदाय का उल्लेख है? तो कपालिक। क्या बोलना? कपालिक। एक क्वेश्चन ये वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कादम्बरी उपन्यास की स्थापना किसने की, यानी कि कादम्बरी की रचना किसने किया है? बाणभट्ट ने किया है। One of the most important question है, याद रखना, बाणभट्ट। बाणभट्ट ने कादम्बरी की रचना की है। कादम्बरी की रचना किसने की है? बाणभट्ट ने किया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद आगे देखो, बाणभट्ट ने कादम्बरी ग्रंथ में किस संप्रदाय का उल्लेख किया है? तो पाशुपत संप्रदाय, पाशुपत संप्रदाय का उसमें उल्लेख किया है। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो बोध गया में। बोध गया, देखना कोई मरता है तो हम लोग जाते हैं ना गया पिंडदान देने के लिए, तो वही गया का बात हो रहा है। तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? बोध गया में। श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? जैन धर्म से है। ये इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म की दो मुख्य शाखाएं हैं, एक का नाम है दिगंबर और एक का नाम है श्वेतांबर।
दिगंबर संघ में साधु नग्न रहते हैं। दिगंबर में क्या होंगे? साधु नग्न रहेंगे, यानी नंगे रहेंगे, कुछ भी नहीं पहनेंगे, ठीक है। श्वेतांबर संघ के साधु श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। देखो श्वेतांबर, श्वेतांबर के में क्या करेंगे इन लोग? श्वेत वस्त्र यानी कि सफेद कलर के वस्त्र धारण करेंगे। और दिगंबर में कोई भी मतलब किसी भी प्रकार का कुछ भी नहीं पहनेंगे, मतलब ऐसे ही नग्न रहेंगे, नंगे रहेंगे, ठीक है। और इसका संबंध किस धर्म से है? तो जैन धर्म से है। आगे देखो क्वेश्चन 58, वीर शैव जिसको बोलेंगे लिंगायत आंदोलन का जनक कौन है? तो बासवन्ना है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है ये, कर लो, बासवन्ना इसका आंसर होगा। आगे देखो क्वेश्चन है 59, बौद्ध परंपरा में अशोक ने कितने स्तूप बनवाए? तो चौरासी हजार, ठीक है, कितने बनवाए हैं भाई? चौरासी हजार स्तूप बनवाए हैं। क्वेश्चन नंबर 60, हीनयानी पुस्तकें किस भाषा में है? तो ये पाली भाषा में है। हीनयानी जो पुस्तकें हैं वो ये पाली भाषा में लिखी गई है। यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। वैष्णव मत के अनुयायी अलवार एवं शैव मत के अनुयायी नयनार कहलाते हैं। देखो विष्णु भगवान को मानने वाले जो भी लोग हैं इसको हम लोग अलवार बोलते हैं, और शिव भगवान शिव जी को, भोले बाबा को जो जो मानने वाले हैं उनको नयनार बोला जाता है। जो हीनयान है ना, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, और यहाँ हीनयानी का जो पुस्तक है ये पाली भाषा में है, ठीक है। और देखो बौद्ध धर्म में एक हम लोग चीज पढ़ेंगे, इसका नाम है त्रिपिटक। त्रिपिटक, त्रिपिटक में तीन चीज आता है, सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, और ये तीनों मिला के त्रिपिटक बोलेंगे। त्रिपिटक बोलो, सूत पिटक बोलो, विनय पिटक बोलो, अभिधम्म पिटक बोलो, ये सबका संबंध किससे है? तो बौद्ध धर्म से है। ये पूछता है, ये सब पूछता है। पहली बौद्ध साहित्य की मुख्य भाषा है पाली। क्या है? पाली जो है ना, पाली, पाली भाषा जो है ये बौद्ध साहित्य की मुख्य भाषा थी, यानी बौद्ध साहित्य जो लिखा जाता था मैक्सिमम पाली भाषा में लिखा जाता था, ठीक है। इसको आप लोग देख लो। आगे चलते हैं, आगे देखो अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल के मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो सेलखड़ी का। किसका उपयोग होता था भाई? सेलखड़ी का उपयोग होता था, सेलखड़ी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन 62, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन किस प्रकार का था? देखो भाई अलग अलग जगह पे अलग अलग चीज दिया गया है, लेकिन बहुत सारे बुक में आपको नगरपालिका देखने को मिलेंगे, नगरपालिका जैसा, ठीक है। एक्चुअल में कुछ विद्वानों के अनुसार हड़प्पा सभ्यता का शासन व्यापारी वर्ग के हाथ में था, कोई बोलता है कि व्यापारी वर्ग के हाथों में था, कोई बोलता है नगरपालिका जैसा था। तो नगरपालिका पे आप टिक कर देना क्योंकि नगरपालिका आपको दिख जाएगा ऑप्शन में। क्वेश्चन 63, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो त्रिकोण के आकार का था, त्रिभुज के आकार का था, कुछ इस प्रकार के था, ऐसे था, ऐसे इस आकार में था, त्रिभुज के आकार बोलो, त्रिकोण आकार बोलो, कुछ इस प्रकार से था। क्वेश्चन 64, हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? लोहा। भाई इन लोगों को लोहा के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं था। क्वेश्चन नंबर 65, हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो दयाराम साहनी। मैंने आपको शुरू में ही बताया कि हड़प्पा का खोज दयाराम साहनी ने किया है। आ, तोलने की इकाई के रूप में सिंधुवासी किस संख्या उसके गुणक का व्यवहार करते थे? तो सोलह। सोलह का भाई वहां पर बहुत महत्व था, सोलह का वहां पे बहुत महत्व था।
क्वेश्चन 67, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो कांस्य युग की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग की सभ्यता है। क्वेश्चन 68, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो रावी नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी, मोहनजोदड़ो, सिंधु नदी, याद रखना। आगे देखो, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ मिले? कहाँ मिला है? मोहनजोदड़ो में। मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार के अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन नंबर 70, कोलकाता में स्थित एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो सत्रह सौ चौरासी में। कब हुआ है भाई? सत्रह सौ चौरासी में हुआ है, नोट डाउन करो। क्वेश्चन नंबर 71, फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया? तो अजात शत्रु ने किया। किसने किया? अजात शत्रु ने सबसे पहले यह काम किया है। जीवक वैद्य किस वंश के काल में था? तो यह हर्यक वंश के शासनकाल में था। किस वंश के शासनकाल में था? हर्यक वंश। और ये one of the most important question है। क्वेश्चन नंबर 73, अपने स्वयं के खर्चे से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने कराई? रुद्रदामन ने। किसने कराया है भाई? रुद्रदामन ने कराया है। ये क्वेश्चन बार बार पूछता है। क्वेश्चन 74, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने किस नदी के संगम पर कराया है भाई? अभी मैंने आपको बताया गंगा, सोन, पुनपुन, जिसको गंडक भी बोलेंगे, तो इन सभी के संगम पर, यानी ये तीनों के तीनों नदी होंगे, गंगा, सोन, पुनपुन, पुनपुन को हम लोग गंडक भी बोलते हैं। मैंने पहले भी पढ़ा दिया। आगे देखो क्वेश्चन 75, समस्त भारत ही नहीं एशिया एवं यूरोप में सर्वप्रथम हूणों को परास्त करने का श्रेय किस शासक को जाता है? तो स्कंदगुप्त। किसको जाता है? स्कंदगुप्त को जाता है। स्कंदगुप्त इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 76, यूरोप का समुद्रगुप्त कौन था? नेपोलियन। नेपोलियन को यूरोप का समुद्रगुप्त बोला जाता है। नेपोलियन को यूरोप का समुद्रगुप्त बोला जाता है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 77, किसके अभिलेख में भूमिदान का उल्लेख मिलता है? तो प्रभावती गुप्त। प्रभावती गुप्त हो जाएगा। ठीक है, इस चीज को देखो क्या है, ब्राह्मणों को भूमि दान करने की प्रथा का आरंभ सर्वप्रथम सातवाहन राजाओं ने किया क्या था, जिसका उल्लेख नाना घाट अभिलेख में है। सातवाहन वंश आंध्र प्रदेश का वंश है। अगर यहां पर ब्राह्मण को भूमि दान का अगर बात करेंगे तो किस वंश को जाता है ये भाई बात, तो सातवाहन। ठीक है, किस वंश को जाता है? सातवाहन वंश को जाता है। ठीक है, और इसका जो उल्लेख है नाना घाट अभिलेख में है। किसमें है भाई? नाना घाट अभिलेख में है। तो यहां पर देखो कोई ब्राह्मण का बात नहीं हो रहा है और यहाँ पर नाना घाट अभिलेख भी नहीं दिया हुआ है। तो अगर देखा जाए तो प्रभावती गुप्त जो है ना, प्रभावती गुप्त जो अभिलेख है उसमें भी भूमिदान का उल्लेख मिलता है, उसमें भूमिदान का उल्लेख मिलता है। अगर यहां पर ब्राह्मणों को भूमिदान का बात करेंगे और अगर नानाघाट अभिलेख अगर ऑप्शन में हो तब मार देना उसके ऊपर, ठीक ठीक है। और देखो ये कौन करते थे, तो सातवाहन वंश के राजा द्वारा ये चीज किया जाता था। ये लोग ब्राह्मण को भूमि दान करते थे, भूमि देते थे। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 78, भूमि अनुदान से संबंधित प्रथम अभिलेख के प्रमाण किसका है? तो सातवाहन काल का है, सातवाहन वंश का है, अभी मैंने बताया।
क्वेश्चन नंबर 79, 510 ईस्वी में सती प्रथा के साक्ष्य वाला प्रथम अभिलेख कहाँ मिला है? तो ये मिला है एरन, ठीक है, जो कि सागर में है, एरन में मिला है। मध्य प्रदेश के भानुगुप्त के एरन स्तंभ अभिलेख से सती प्रथा के पहले अभिलेख साक्ष्य मिले हैं। कुछ अभिलेख बताते हैं कि सती का पहला उदाहरण गुप्त काल में 510 ईस्वी में मिलता है। देखो भाई इतिहास है ना, कहां पर क्या मिलेगा कुछ पता नहीं, तो यहां पर ऑप्शन में आप ये एरन मार के आ जाना, ठीक है, एरन मार देना। आगे देखो क्वेश्चन 80, किस शिलालेख से अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है? तो तेरहवें, तेरह नंबर का जो शिलालेख है इससे कलिंग विजय का पता चलता है और ये अशोक के शासनकाल का अंतिम युद्ध होता है। इसके बाद ये लड़ाई झगड़ा छोड़ देते हैं। क्वेश्चन नंबर 81, इससे, इससे पहले कुछ नोट है, देख लो। नोट, अशोक के अभिलेखों की संख्या 33 है, अशोक के शिलालेखों की संख्या 14 है, स्तंभ लेखों की संख्या 6 है, गुहा लेखों की संख्या 3 है। अशोक के शिलालेख की खोज 1750 ईस्वी में पाद्रेटी फेंथलर ने किया था। अशोक के अभिलेख पढ़ने का जो श्रेय जाता है सबसे पहले 1837 में जेम्स प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप को जाता है। जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में इसके अभिलेख को सबसे पहले पढ़ा है। अशोक का सातवां अभिलेख क्या सबसे लंबा है? अशोक का जो सातवां अभिलेख है ना, ये सबसे लंबा अभिलेख है। यहां तक बात क्लियर है। आगे देखो, आगे देखो क्वेश्चन में 81, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? 18 दिनों तक चला था। पांडवों और कौरवों के बीच चला था कुरुक्षेत्र के मैदान में। कहां? कुरुक्षेत्र के मैदान में। और इस लड़ाई में पांडवों की जीत हुई थी और कौरवों का राम नाम सत्य हुआ था। आगे देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन 82, पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या 18 है। क्वेश्चन 83, प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम? तो प्राचीन भारत के महाकाव्य है हमारे महाभारत। चैप्टर का ही नाम है भाई महाभारत, तो महाभारत ही होगा। क्वेश्चन 84, रामायण की रचना किसने की? वाल्मीकि ने, महर्षि वाल्मीकि ने किए थे। क्वेश्चन नंबर 85, मनुस्मृति के रचयिता थे, वही मनु ही होंगे। मनुस्मृति मनु, मनु ने क्या है, किसने क्या है भाई? मनु ने। क्वेश्चन नंबर 86, अर्जुन किसके शिष्य थे? तो द्रोणाचार्य, द्रोणाचार्य, गुरु द्रोणाचार्य के शिष्य कौन थे? अर्जुन। इसके बाद अगर हम आगे चले क्वेश्चन नंबर 87, कर्ण की मां कौन थी? तो कुंती, कुंती कर्ण की मां थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 88, भीम की पत्नी थी हिडिंबा, ठीक है, भीम की पत्नी का नाम हिडिंबा और इसका जो बच्चा था, इसका जो पुत्र था, इसके पुत्र का नाम था घटोत्कच। क्या नाम था? घटोत्कच। मतलब भीम और हिडिंबा के पुत्र का नाम घटोत्कच। आगे देखो क्वेश्चन नंबर, अ, 89, दुर्योधन की ओर से कौरव पांडव युद्ध में शामिल थे। कौन शामिल थे? तो भीष्म शामिल थे। कौन शामिल थे? भीष्म। कृष्ण तो भाई शामिल थे आपका जाके पांडवों की ओर से, यहां पर भीष्म शामिल हो जाएंगे। कौरवों की ओर से दुर्योधन और उसके 99 भाइयों सहित भीष्म, द्रोणाचार्य, कर्ण, शकुनी ये सब शामिल थे। देख लो कौन कौन शामिल थे, ऑप्शन में अगर ये सब भी देता तो आप टिक कर सकते थे। देख लो मैंने लिख दिया पॉइंट बना के। क्वेश्चन नंबर 90, पांच पांडवों में सबसे बड़ा कौन था? युधिष्ठिर। युधिष्ठिर सबसे बड़ा था, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 91, मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो राखलदास बनर्जी, मैंने बता दिया है आप लोगों को पहले ही। 92, डॉकयार्ड यानी गोदीवाड़ा का अवशेष कहाँ मिला? लोथल से मिला है, मैंने पहले बताया आपको, ये गुजरात में स्थित है। 93, मृतकों का टीला किसे कहा गया है? तो मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 94, हड़प्पा नगर की खोज किस वर्ष हुई? तो 1921। कब हुआ भाई? 1921 को हुआ है। क्वेश्चन नंबर 95, सिंधु घाटी सभ्यता में नृत्य करते हुए लड़की की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से। कहां से? मोहनजोदड़ो इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 96, सिंधु सभ्यता के लोगों का दर्पण बना हुआ था तांबा या फिर कांसा, जो भी बोलो तांबा या फिर कांसा इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 97, सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त तीन मुख वाले एक पुरुष देवता को योगी की मुद्रा में सिंहासन पर बैठे हुए दिखाया गया है, जिसकी पहचान पशुपति शिव के रूप में किसने की है? तो जॉन मार्शल ने किया है। ये जो पशुपति नाथ का ये जो मूर्ति है इसका आ, इसका पहचान किसने किया था? तो जॉन मार्शल ने किया था। याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछता है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 98, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था और हड़प्पा मोहनजोदड़ो को सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी भी बोला जाता है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 99, सिंधु घाटी सभ्यता में हल के प्रमाण किस स्थान से प्राप्त हुए? काली बंगा। देखो बंगा से, काली बंगा बोलो या फिर काली बंगान बोलो, दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, बंगान में क्या आ रहा है? बगान आ रहा है, बगान। तो बगान, बगान में ही तो हम लोग हल जोतेंगे ना, तो हल का प्रमाण कालीबंगा या फिर काली बंगान से मिला है। आगे देख लो, और यहाँ पर सेंचुरी हमने ठोक दिया है, ठीक है। सौवा नंबर वाला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी तो हड़प्पा मोहनजोदड़ो मैंने बता ही दिया। अगला क्वेश्चन, ब्रह्मवंशी सातवाहन नरेश वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी के विवाह संबंध किस वंश के साथ जोड़े? तो शक वंश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, महाभारत के किस पर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है? तो शांति पर्व में मिलता है, शांति पर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? तो देखो भाई, ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र शब्द का स्पष्ट उल्लेख मिलता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा ऑप्शन दिया है, लेकिन चारों मिलता है, ये भी मिलता है, ये भी मिलता है, ये भी मिलता है, ये भी मिलता है, सब मिलता है, सब, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र सब, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, चंडाल अस्प्रिय से माने जाते थे, जब भी वे नगर में आते थे तो उन्हें लकड़ी की आवाज करके आना पड़ता था ताकि लोग उन्हें देखने के दोष से बच सके। यह कथन किसका है? तो यह कथन था फाहियान का। किसका? फाहियान का यह कथन है। 105 देखो क्या है, दुर्योधन की मां कौन थी? तो गांधारी दुर्योधन की मां है। निम्न में से किस प्रसिद्ध संत ने गीता की भक्ति टीका मराठी में लिखी? तो ज्ञानेश्वर, ज्ञानेश्वर ने लिखा था। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो संस्कृत भाषा में। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। महाभारत की रचना किसने की? तो वेद व्यास ने। वेद व्यास, महाभारत की रचना वेद व्यास ने किया है। मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? तो आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। कितने प्रकार का विवाह का उल्लेख है? आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख है। महाभारत में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख है? तो महाभारत में भी आठ प्रकार के ही विवाह का उल्लेख है।
कनिष्क का राज्यरोहण कब हुआ था? तो 78 ईस्वी में, वेरी इंपॉर्टेंट है, 78 ईस्वी में इनका राज्यरोहण हुआ है। मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। देखो चंद्रगुप्त मौर्य पहला शासक, बिंदु में दो है यानी ये दूसरा शासक, अशोक तीन से शुरू करते हैं इसलिए ये तीसरा शासक। भाई बता दिया ना, ऐसे क्वेश्चन भी पूछता है। आगे देखो, मेगस्थनीज कौन था? तो एक राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। धर्म की शुरुआत किसने की थी? तो अशोक ने किया था। मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक, देखो आ गया ना तृतीय शासक, तीन तीन तीसरा वाला, तीसरा वाला यानी तीन किससे शुरू करेंगे? अशोक से। अशोक, अशोक हो गया। ऐसे भी क्वेश्चन बनता है भाई एग्जाम में, देख लो। हड़प्पा का उत्खनन क्या था? दयाराम साहनी ने किया था, मैंने बता ही दिया है। भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो कनिंघम को। कनिंघम बोलो, ए कनिंघम बोलो या फिर अलेक्जेंडर कनिंघम बोलो, सबका मतलब एक ही हुआ, तो कनिंघम हो जाएगा इसका आंसर। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला के रूप में विख्यात है? तो मोहनजोदड़ो को, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी बोला जाता है, इसको मृतकों का टीला बोला जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ मिले? तो मोहनजोदड़ो में मिला है। क्वेश्चन नंबर वन एक सौ बीस, लोथल कहाँ स्थित है भाई? गुजरात। मैंने थोड़ा देर पहले बताया लोथल कहाँ है, तो गुजरात में स्थित है। आगे देखो, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो रावी नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो का उत्खनन क्या था? तो राखालदास बनर्जी ने किया था। हड़प्पा सभ्यता में हमें हल के प्रमाण अभी मैंने बता दिया, हल कहाँ मिला है? कालीबंगा बोलो या फिर काली बंगान बोलो। आगे देख लो, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा था? तो मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा शहर था। लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात। हो सके एक दो क्वेश्चन रिपीट हो गया भाई, इतना सारा क्वेश्चन है तो भाई थोड़ा बहुत तो इधर उधर होगा, खैर कोई नहीं, चलो रिवीजन हो जा रहा है आपका, ठीक है। आगे देख लो, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो इन लोगों को लोहा का ज्ञान नहीं था। धोलावीरा का खोज किसने किया है? तो आर एस बिष्ट यानी रविंद्र सिंह बिष्ट ने किया है। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने किया है? तो भाई राखालदास बनर्जी ने किया है। सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण कहाँ मिला है? तो कालीबंगान में मिला है या फिर कालीबंगा जो भी बोलो आप। सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी हड़प्पा मोहनजोदड़ो। देखो यहाँ पर इसीलिए सब रिपीट हुआ है क्योंकि ये सब क्वेश्चन देखो किसी ना किसी साल पूछा गया है और मैंने एक सीरीज बनाया था जहां पर प्रीवियस ईयर वाला सीरीज था, तो वही सब क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पर चिपका दिया है। आप बगल में देख सकते हो कि ये सब क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, कितना बार बार पूछे जा रहा है, तो भाई आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने ये सब ले लिया है। दो चार क्वेश्चन रिपीट भी हो रहा है, कोई मतलब नहीं है भाई, आपको यहाँ पर तैयारी से मतलब है, आपका ही यहाँ पर रिविजन हो रहा है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? तो मगध। मगध जो था ना सबसे शक्तिशाली महाजनपद था और टोटल महाजनपदों की संख्या 16। कितने महाजनपद थे भाई? तो 16 महाजनपद थे और 16 में सबसे शक्तिशाली थे हमारे मगध। पुराणों की संख्या कितनी है? तो 18 है। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? कौटिल्य बोलो, चाणक्य बोलो या फिर विष्णुगुप्त बोलो। क्वेश्चन नंबर 134, बज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा गया है? तो गणतंत्र। बज्जी मतलब क्या होता है? गणतंत्र होता है। क्वेश्चन नंबर 135, जनपद शब्द का शाब्दिक अर्थ है। जनपद मतलब जहां लोग अपना घर बनाते हैं उसको जनपद बोला जाता है।
136 पंच चिन्ह वाले सिक्के बने होते थे, तो पंच चिन्ह वाले सिक्के जो होते थे चांदी और तांबे, चांदी और तांबे के बने हुए होते थे, चांदी और तांबे हो जाएंगे इसके आंसर। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की गई थी, तो मैंने बोला है भाई उदयन बोलो या फिर उदयभद्र बोलो, दोनों का मतलब एक ही हुआ। यहाँ पर ऑप्शन में उदयभद्र दे दिया है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आगे देख लो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138, तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था? तो ये पाकिस्तान, पाकिस्तान हो जाएगा इसका हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस, फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय बोलो या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय को ही चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी बोला जाता है। देखो चंद्रगुप्त द्वितीय बोलो या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य बोलो, दोनों का मतलब एक ही हुआ, दोनों सेम आदमी है, ठीक है, नाम अलग अलग है, चंद्रगुप्त द्वितीय बोलो या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य बोलो, दोनों का मतलब सेम हुआ। क्वेश्चन नंबर 140, भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन बोला जाता है। महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है? तो किस अध्याय में है? तो 102वें अध्याय में, 102वें अध्याय में, 102वें अध्याय में। और देखो महाभारत जो है ना, महाभारत में आठ प्रकार के विवाह का वर्णन है। टोटल मिलाकर कितने प्रकार के विवाह है? आठ प्रकार। हम लोग दो प्रकार के विवाह जानते हैं, एक लव मैरिज जानते हैं, एक अरेंज मैरिज जानते हैं, ठीक है। <laughs> तो दो चीज है, बट यहाँ पर आठ प्रकार के विवाह है। ये सब्जेक्टिव में बार बार पूछता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको आगे करवा दूंगा, टेंशन मत लो। आगे देखो अगला क्वेश्चन, अंबा अंबालिका किसकी पत्नियां थी? तो विचित्र वीर्य, विचित्र वीर्य के ये पत्नियां थी। 143 महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी, तो पांडु, धृतराष्ट्र, विदुर, ये सबके सब हो जाएंगे। 144 घटोत्कच किसका पुत्र था? मैंने बोला ना भाई भीम और हिडिंबा, भीम और हिडिंबा के पुत्र का नाम है घटोत्कच, ठीक है। भीम ने हिडिंबा के साथ कौन सा विवाह संपन्न किया था? तो ये गंधर्व विवाह हुआ है। कौन सा विवाह हुआ है? गंधर्व विवाह हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 146, द्रौपदी किसकी पत्नियां थी? तो ये पांच पांडवों की, ठीक है। अर्जुन, नकुल, सहदेव सब हो जाएंगे, इन सभी हो जाएगा। ये पांचों पांडवों की पत्नी है द्रौपदी। युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव, ये हमारे पांच पांडव है। आगे देख लो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147। तो यहाँ पर ये जो लाइन है, ये जो लाइन आप देख पा रहे हो, ये गीता के किस अध्याय में वर्णित है? तो ये दूसरे, दूसरे अध्याय में वर्णित है और श्लोक ये सैंतालीस है, श्लोक सैंतालीस है और ये दूसरे अध्याय में ये वर्णित है, इसको देख लो। आगे देखो अगला क्वेश्चन 148, श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं? देखो गीता के बारे में हर एक कोई बोलते हैं, जो भी सेनानी है, जो स्वतंत्र सेनानी है, हर एक कोई बोलते हैं। महात्मा गांधी भी बोले हैं, स्वामी विवेकानंद भी बोले हैं, बाल गंगाधर तिलक भी बोले हैं, इन सभी ने क्या हो जाएगा, इन सभी ने। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र के मैदान में कितने दिनों तक चला था? तो 18 दिनों तक चला था। कितने दिन? 18 दिन। आगे देखो, गंगापुत्र किसे कहा जाता था? तो गंगापुत्र बोला जाता है यहाँ पे भीष्म पितामह को। किसको? भीष्म पितामह को, भीष्म पितामह, ठीक है।
तो यहाँ पर देखो भीष्म पितामह को गंगा पुत्र कहा जाता है। और यहाँ पर आज हम लोगों ने करीबन डेढ़ सौ क्वेश्चंस कर लिया, ठीक है। इसके बाद जितना भी क्वेश्चंस बाकी है आपका, चार सौ क्वेश्चन का सीरीज था, ठीक है, डेढ़ सौ हो गया। अब आपका फिर अभी भी ढाई सौ क्वेश्चन बचा हुआ है, ढाई सौ क्वेश्चन बचा हुआ है। ऐसे ढाई सौ से कुछ पाँच दस क्वेश्चन कम ही होगा, तो जो भी है ना मैं आपको अगले पार्ट में करा दूंगा। तो चलो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिए। और भाई पढ़ लो, अभी पढ़ लो, सोचने से कुछ नहीं होता है भाई, करने से होता है। तो करो, सोचो नहीं, आप करके दिखाओ, ठीक है। तो चलो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।